नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Aur_Study पर। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम मिश्रित भिन्नों के जोड़ सीखने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, मिश्रित भिन्नों के जोड़, जिसको इंग्लिश में कहते हैं addition_of_mixed_fractions, यानी यहाँ पर फ्रैक्शन दिया गया है और वह जो फ्रैक्शन है मिक्स्ड है। मिक्स्ड क्यों है, आइए यहाँ पर समझते हैं। तो देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर दो दिया गया है, इस दो को हम पूर्णांक बोलते हैं क्योंकि इस दो में किसी भी संख्या से डिवाइड नहीं है, ये दो जो है अपने आप में पूरा है, तो इसको हम पूर्णांक बोलेंगे। तो दो पूर्णांक हो गया। अब देखिए चार है, ये चार जो है पूरा नहीं है, क्यों? क्योंकि चार में सात से डिवाइड है, यानी चार के बटे में क्या है, सात है, तो ये चार पूरा नहीं है और चार बटे सात क्या है कि भिन्न है और ये दो पूर्णांक है, यानी पूर्णांक और भिन्न एक ही में मिश्रित है, तो इसलिए हमको मिश्रित भिन्न कहते हैं। यहाँ पर क्या है, प्लस है, यहाँ पर भी पूर्णांक है, यहाँ पर भी सात बटे दो एक भिन्न है, यहाँ पर भी पूर्णांक और भिन्न दोनों आपस में क्या है, मिश्रित है, यानी एक ही साथ है, तो ये भी क्या है कि मिश्रित भिन्न है। और एक मिश्रित भिन्न में दूसरे मिश्रित भिन्न को हम क्या करेंगे, जोड़ेंगे। तो जोड़ने का आसान तरीका क्या है, चलिए सीखते हैं। तो जब भी आपको इस टाइप के क्वेश्चन दिख जाए तो करना क्या है, जो भी ये पूर्णांक है ना, इसको आपको हटाकर सिंपल भिन्न में कन्वर्ट करना होता है। तो इस दो को हमको हटाना है, इसमें क्या करना है, तीन को हटाना है। तो सबसे पहले इस दो को कैसे हटाएंगे, तो इसका रूल होता है, रूल क्या होता है कि जो नीचे वाला नंबर है और जो साइड वाला नंबर है, इन दोनों का गुना कीजिए और ऊपर वाला नंबर उसमें जोड़ दीजिए। तो चलिए सात का गुना करेंगे दो में, तो सात दूनी का हो जाएगा चौदह, और चौदह में चार को जोड़ेंगे तो आपका होगा अठारह, और बाटा में यहाँ पर सात है तो यहाँ पर भी बाटा में सात ही रहेगा, यह आपको ध्यान रखना है। जो भी बाटा में है यहाँ पर, वह भी बाटा यहाँ पर भी रहेगा, प्लस है तो प्लस लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पर भी वही प्रक्रिया करेंगे, दो का गुना करेंगे तीन में, दो तीन के छः, और छः में सात जोड़ देंगे तो छः और सात मिलकर तेरह हो जाएगा। बटा में क्या है दो, तो यहाँ पर भी बटा में दो ही रहेगा। अब देखिए सिंपल भिन्न में बदल गया, अठारह बटे सात क्या एक भिन्न है, इसमें जोड़ना है तेरह बटे दो एक दूसरा भिन्न। तो इसको जोड़ने का रूल क्या होता है कि जो भी ये बटा के नीचे वाला नंबर सात है ना, यहाँ पर बटा के नीचे क्या है दो है, तो सात और दो का हम एलसीएम निकालते हैं। एलसीएम मतलब समझ रहे हैं ना, लघुत्तम। तो यहाँ पर देखिए सात कमा दो का हम एलसीएम निकालेंगे, तो ये जो है किसी भी नंबर से दोनों संख्या नहीं कटेगा। अगर सात से कटाएंगे तो सात कटेगा लेकिन दो नहीं कटेगा। अगर दो से कटाते हैं तो दो के पहाड़ा में दो है एक बार में कट जाएगा, लेकिन दो के पहाड़ा में सात है नहीं ना है तो सात नहीं कटेगा। यानी दोनों संख्या अगर किसी संख्या से कट रहा है तभी जाकर हम कटा सकते हैं, अगर नहीं कटेगा तो एलसीएम हमारा क्या होगा, तो इन दोनों का गुणनफल हमारा एलसीएम हो जाता है। यानी सात का गुना कर देंगे दो में तो सात दूनी के चौदह, यानी सात दो का एलसीएम हमारा कितना आ गया, चौदह आ गया। अब देखिए जितना बड़ा क्वेश्चन है उतना बड़ा लाइन खींचेंगे और बीचों बीच नीचे क्या करेंगे, चौदह लिख देंगे। और ये चौदह हमने कहाँ से लिखा है, जो एलसीएम आया है ना वही हमने लिखा है।
अब देखिए इतना काम करने के बाद आपको थोड़ा सा समझना है। देखिए जब भी हमने सात और दो का एलसीएम निकाला तो इसको गुणा करने पर एलसीएम आया। तो जब भी गुणा करने पर एलसीएम आए तो उस कंडीशन में करना क्या होता है, आपको कोई भाग ओग नहीं करना है, सिर्फ आपको तिरछा तिरछी क्या कर देना है, गुना कर देना है। यानी कहने का मतलब है कि 18 का गुना कर देंगे दो में तिरछा तिरछी, तो अठारह दूनी का होता है छत्तीस, तो आपको छत्तीस यहाँ पर लिखना है, प्लस है तो प्लस, और तेरह गुना करेंगे सात में तो तेरह सत्ते होता है आपका नाइन्टी वन यानी इक्यानवे। और इस तरीके से तिरछा तिरछी गुना आपको कब करना है, जब एलसीएम गुना करने पर आए तब। जब एलसीएम मान लीजिए यहाँ पर छः होता तो दो से कटाते दो तीन छः और दो एकम एक, यानी इसका एलसीएम निकल जाता। तो जब एलसीएम निकल जाता है तो उसके लिए दूसरा रूल है, अगर वह रूल सीखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस रूल को भी आप सीख सकते हैं, बड़ी आसान है। सबसे पहले इसको समझ लीजिए। अब देखिए, अब हमने यहाँ पर जो भी हमारा मेन काम था उसको मैंने फाइनल कर दिया है। अब छत्तीस में प्लस करेंगे इक्यानवे, कितना होगा, तो देखिए राइट साइड में यहाँ पर क्या है, एक है, और इस संख्या में राइट साइड में छः है, तो छः में एक जोड़ेंगे सात, उसके बाद नौ में ये वाला तीन जोड़ देंगे तो आपका हो जाएगा बारह, और बटा में क्या है चौदह, और ये हो गया आपका इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। तो देख सकते हैं जब भी आपको मिश्रित भिन्नों को जोड़ना हो तो सबसे पहले क्या करेंगे, इस पूर्णांक को हटाएंगे, तो पूर्णांक को हमने हटा दिया, सिंपल भिन्न में कन्वर्ट कर दिया। उसके बाद हमने क्या किया, जो भी यहाँ पर हर संख्या था दोनों को एलसीएम निकाला, एलसीएम हमने नीचे यहाँ पर लिखा, और क्या किया, जब गुना करने पर एलसीएम आया तो हम क्या किए, तिरछा तिरछी दोनों का गुना कर दिए और इन दोनों को जोड़कर और चौदह से डिवाइड कर दिए, और हमारा फाइनल आंसर यहाँ पर आ चुका है। तो I hope कि जो भी मैंने तरीका बताया वो आसान तरीका आपको पसंद आया होगा और समझ में आया होगा। अगर ये तरीका सीख गए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपकी रेगुलर तैयारी चलती रहे। तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।